हे गाईज, वेलकम टो मैं चैनल, आपको निकेस ठीटरियल में स्वागत है अज मैं आप लोगे साथ दुर्गा उत्सफ के बारे में कुछ बाते शेयर करूंगी दुर्गा पूजा 10 डेस का एक इवन्ट होता है जिसके लास्ट फाइफ डेस में बहुत सारे रिचुल्स रहते हैं एक ऐसा दिन जिसमें हम हिंदुस दर बना करते हैं जिसका मतलब है हम उस दिन हमारे पुर्वजों को वाटर एंड फूड ओफर करते हैं और इस दिन ये भी माना जाता है कि मा दुर्गा अपनी ससुराल कैलाश से अपने माएके के लिए आगमन करते हैं इन कोलकता महलया मार्ग्स दा बिगिनिंग ओफ दुर्गापुजा फेस्टिविटीज महलया एक ऐसा दिन है जिसमें माना जाता है कि गौडेस दुर्गा आर्थ में आते हैं इस दिन साड़े लोग सुभा जन्दी जाग के गुमने निकलते हैं स्पेशली पैंगलीस सुभा जाग के चन्रिपाट करते हैं माना जाता है कि ये उनका रिचुल्स होता है दुर्गापुजा सेलिब्रेट्स दा विक्ट्री ओफ गॉडेस दुर्गा ओवर देमन किंग मही सासुरा ये नवरात्री के दिन से शुरू होती है नवरात्री और दुर्गापुजा marks the victory of good over evil नवरात्री ए नाइन नाइट फेस्टिबल जो सारी फीमेल समेल के सेलिब्रेट करते हैं पुजा की पहली दिन है महालया जिसमें मा की आगमन होती है celebration and worship begins on शस्ति पुजा जो दुर्गापुजा की 6th day होती है उस दिन सारे मंडप में मा दुर्गा को लाया जाता है दा महापुजा starts on महाशप्त में जो दुर्गापुजा के 7th day होती है और 7th day को ही मा दुर्गा ने महिसा सुर के साथ महायूद शुरू किया था जो महिसा सुर के death पर विजय दशमी के दिन खतम होती है जो दुर्गापुजा की 10th day होती है महा अश्टमी जो दुर्गापुजा की 8th day पर celebrate की जाती है ऐसा माना जाता है कि अधात में एक उत्सव सर्वोज शिखर में पहुत जाती है इस दिन कन्यापुजन भी की जाती है अश्टमी एक शुप दिन होता है जिसमें 9 girls को invite की जाती है अपने घर पे और उनकी पुजा की जाती है महा नवमी नवमी तुर्गापुजा की 9th day को नवमी पुजा मनाया जाता है जिसमें 9 young girls को invite करते हैं अपने घर पे और उनको बहुत अच्छे से welcome किया जाता है उनके पेर वाश करके इनको welcome किया जाता है इनको भगवान समझ कर पूजा करते हैं इनको भोग लगाया जाता है कुछ popular dishes के साथ जैसे हलवा, पूडी, कले चाने along with some gifts ऐसा भी माना जाता है कि इस दिन मादुर्गा ने महिशा सुर को अपने त्रिशुल से वत्या था सर धर से अलग कर दिया था And now the next day is 10th day of this दुर्गा उत्सव विजय दशमी The 10th day of दुर्गा पूजा is celebrated as विजय दशमी On this day, Goddess दुर्गा says goodbye to everyone इस दिन मादुर्गा अपने बच्चों के साथ सब को goodbye करते हैं और इस तरफ सब के आँखों में आसु के साथ सब के मन मायूस हो चुके होते हैं और सब कोई एक बार देवी की पैट शूकर आशिरबाद लेते हैं इस दिन एक और रिच्चुल रहती है कि सब वोमन मादुर्गा को पान और सिंदूर लगाते हैं और गौड़ेस दूर्गा को स्वीट्स ओफर की जाती है इसके बाद साड़े वोमन एक दूसरे को सिंदूर लगाते हैं और इस रिच्चुल को सिंदूर खेला बोलते हैं और इसके बाद मादुर्गा की आईडल को रिवर्स, पॉन्स, लेक्स में विसर्जन दे दिया जाता है कहते हैं कि मादुर्गा विसर्जन से पहले पानता भात खाते जाती है सो इसलिए विसर्जन के दिन सब को प्रसाद के दौर पर पानता भात दिया जाता है मैंने आज आपको सारे इंफॉर्मेशन दुर्गा पुजा रिलेटेड जितना हो सका शेयर किया अगर कुछ छूट गया तो इसके लिए मुझे माफ कर दीजिगा I am very sorry for that So please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसके साथ जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके औल करके रखिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक वो वीडियो सबसे पहले पहुँचे और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्ली पर अाहिएएगे वीडियो